स्वागत है हमारे YouTube channel knowledge Fatafat में। मेरा नाम है विशाल प्रजापति। तो एक बहुत बड़ी अपडेट जो आ रही है कि सेकेंड ईयर के छात्रों का एग्जाम क्या आज से स्टार्ट हो रहा है, क्योंकि उनका एडमिट कार्ड आ चुका है और उनमें सब्जेक्ट भी शो कर रहा है, चाहे B pharm, B tech, M B A के छात्र भी हो। तो सारा कुछ आपका इस वीडियो में डाउट क्लियर करूंगा कि एग्जाम कब से होगा, एडमिट कार्ड क्यों आया है। उसके साथ ही एक बड़ी अपडेट है कि challenge evaluation और स्पेशल carry over का result फाइनली आ चुका है और आज के न्यूज़पेपर में सारी कुछ अपडेट भी आई है। चलिए वीडियो में आगे की तरफ बढ़ते हैं। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो आज के अमर उजाला के न्यूज़पेपर में 4 जनवरी की ये बड़ी अपडेट है कि ए के टू देर शाम आया परिणाम, आज से परीक्षा। आपको पता होगा आज 4 जनवरी है तो आज से एग्जाम है, तो जितने छात्रों का आज से एग्जाम है उनको बेस्ट ऑफ लक मेरी तरफ से। आप लोग अच्छे से एग्जाम देकर आइएगा, बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिएगा। देखिए यहाँ पर क्या बोला गया है, जो आपके कुलपति है उन्होंने बोला कि कापियां समय से न जचने के कारण स्पेशल carry over का परिणाम नहीं आया था। मंगलवार तक 28,000 छात्रों के परिणाम जारी कर दिए गए हैं और 3,000 के प्रोसेस में है। सभी छात्रों को आज तक परीक्षा फॉर्म भरने का मौका दिया गया था, मतलब 3 जनवरी तक शाम 5 बजे तक, और परीक्षाएं पूर्व निर्धारित समय से होगी। तो इसमें देखो क्या बोला गया है यहाँ पर, ए के टू की बीसम सेमेस्टर की पहले चरण की परीक्षाएं बुधवार से शुरू हो रही है। परीक्षाओं को लेकर विद्यार्थी आखिरी समय तक परेशान रहे। हालत यह रही कि देर शाम तक challenge evaluation और स्पेशल carry over, देखो challenge evaluation और स्पेशल carry over के परिणाम और प्रवेश पत्र जारी किए गए। तो challenge evaluation और carry over दोनों के result जारी कर दिए गए हैं। तो challenge evaluation वाले भी जाकर देखें कि उनका result आया है या नहीं आया, क्योंकि ए के टू ने जो ऑफिशियल सर्कुलर जारी किया उसमें स्पेशल carry over को लेकर सर्कुलर तो जारी किया, लेकिन challenge को लेकर नहीं किया। तो लेकिन यहाँ पर न्यूज़ में साफ साफ बोला गया है कि challenge evaluation और स्पेशल carry over दोनों का result आ गया है। बाकी 3000 जो स्पेशल carry over की कापियां हैं वो भी अभी प्रोसेस में, मतलब 3000 स्पेशल carry over के result अभी प्रोसेस में है, वो भी आ जाएंगे। बाकी challenge evaluation special carry over का result आ गया है। अब एक सबसे बड़ा सवाल आता है, यहाँ पर देख सकते हो एक b pharma थर्ड सेमेस्टर के छात्र है, b pharma सेकेंड ईयर क्या बोल सकते हो, इनका एडमिट कार्ड आ गया है। एडमिट कार्ड में एक सब्जेक्ट शो कर रहा है यूनिवर्सल ह्यूमन वैल्यू, और आज 4 जनवरी, आज की डेट में जो ये वीडियो बन रही है 9:30 से 12:30 इनका एग्जाम है। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हो एक एम बी ए के छात्र, यहाँ पर देख सकते हो एम बी ए लिखा गया, थर्ड सेमेस्टर के छात्र, ये भी एम बी ए सेकेंड ईयर के हैं और यूनिवर्सल ह्यूमन वैल्यू का सब्जेक्ट शो कर रहा है इनका। अब सवाल यह तक भाई सेकेंड ईयर का एग्जाम तो सेकेंड फेज में होना है, तो अभी एडमिट कार्ड क्यों आया, और इसमें साफ साफ डेट भी मेंशन है कि आज ही से एग्जाम है। तो देखो मैं बता दूं आपका एग्जाम आज से नहीं है, ये कोई इशू होगा, कोई एरर होगा ए के टू की तरफ से। देखो होता क्या है, यूनिवर्सल ह्यूमन वैल्यू का जो पेपर है वो एम बी ए इंटीग्रेटेड में भी रहता है, बी टेक में भी रहता है। तो हो सकता है बी टेक में या जो M C A, M B A integrated जिनका एग्जाम आज से स्टार्ट हो रहा है या कल से स्टार्ट हो रहा है, तो उन लोगों का भी ह्यूमन वैल्यू का पेपर रहा हो, इस वजह से ह्यूमन वैल्यू सभी कोर्स वाले में शो कर दिया है आज ही की डेट में, तो ये एरर है। अब बताओ b Pharma का, यहाँ पर एक बार तो आप लोग अपने कॉलेज में भी बात कर लीजिएगा, आप लोग कर लिए होंगे I think. यहाँ पर देखो M B A third semester का एग्जाम ए के टू ने साफ साफ बोला है, जो नॉर्मल एम बी ए होता है, इंटीग्रेटेड की बात नहीं कर रहा हूँ, नॉर्मल एम बी ए का एग्जाम सेकेंड फेज में होगा, मार्च में होगा, और B pharma first year second year का भी एग्जाम मार्च में होगा। अब मार्च वाला जो बहुत सारे छात्र बोल रहे हैं सर आप किस बेसिस पर बोल रहे हो कि मार्च में एग्जाम होगा, नेक्स्ट वीडियो आएगी उसमें ऑफिशियल नोटिस रिकॉर्डिंग आपको बता दूंगा कि आपका एग्जाम मार्च में क्यों कैसे होगा। देखो अगर आपको विश्वास नहीं है तो यहाँ पर कल जो नोटिस आई थी तीन जनवरी को ए के टू की तरफ से, इसमें कहीं पर ए के टू नहीं, ए के टू ने नहीं बोला है कि b Pharma के थर्ड सेमेस्टर का एग्जाम है। देख लो यहाँ पर फिफ्थ सिक्स सेवन एट का, अ, यहाँ पर मतलब जिक्र किया गया है, और एम बी ए में भी उसी प्रकार से यहाँ पर किया गया है। देखो M B A, normal M B A का यहाँ पर कहीं पर भी नाम नहीं लिया गया है, चाहे फर्स्ट ईयर हो चाहे सेकेंड ईयर हो, एम बी ए में सिर्फ इंटीग्रेटेड का एग्जाम है। अगर इंटीग्रेटेड थर्ड सेमेस्टर में हो तो आपका वो सही है, बाकी नॉर्मल एम बी ए में अगर आप फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर हो तो आपका एग्जाम नहीं है, वो कोई एरर है, वो कोई इशू होगा, सही हो जाएगा, समझ गए। तो उसको लेकर आप लोग टेंशन मत लीजिए, सेकेंड ईयर का एग्जाम अभी स्टार्ट नहीं हो रहा है, उसके लिए यहाँ पर बोला भी गया है कि द्वितीय चरण के लिए अलग से सूचना आपको उपलब्ध कराई जाएगी। बाकी अगर आपको और ज़्यादा जानकारी लेनी है तो आप अपने कॉलेज से कांटेक्ट करके बने रहिए। और आप लोग ये मत सोचिएगा कि मैं ए के टू की वीडियो बना रहा हूँ लगातार तो यूपी स्कॉलरशिप की अपडेट भूल गया हूँ। यूपी स्कॉलरशिप की पल पल की अपडेट आपको प्रोवाइड की जाएगी, बस शर्त ये है कि अपडेट आनी चाहिए, मैं फालतू की वीडियो नहीं डालना चाहता। अगर यूपी स्कॉलरशिप की कोई ऑफिशियल अपडेट आती है, कोई अच्छी जानकारी आती है जो आप लोगों के लिए बेनिफिशियल होगी, तो मैं वीडियोस बना के तुरंत बताऊंगा। बहुत सारे छात्र ये सोच रहे होंगे कि सर आप ए के टू की ही लगातार वीडियो बना रहे हैं, यूपी स्कॉलरशिप का भूल गए क्या? तो ऐसा कुछ भी नहीं है। तो चलिए, और नए चैनल की लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, उसको भी जाके आप लोग, अ, सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।